Hi guys, welcome you all once again So, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग ProTS को डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे इसको इंस्ट्रॉल करना है तो सबसे पहले आप लोगों को इसको डाउनलोड करना होगा डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा और वो बेसिकली एक गूगल ड्राइव का लिंक है तो जैसे ही आप लोग इसको क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा कुछ पेज मिलेगा और यहाँ पर अलग-अलग आपको software मिल जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर Proteus version 7.8 जो है इसको डाउनलोड करना है यह something around 80 MB का होगा तो इसको आप लोग यहाँ से easily डाउनलोड कर सकते हैं फिलहाल मेरे पास यह software already है तो इसको मैं फिलहाल डाउनलोड नहीं करने वाला हूँ आप इसको डाउनलोड कर लीजिए तो यह हम लोगों का Proteus version 7.8 है और यह basically एक cracked version है तो देख लेते हैं कैसे कैसे इसको install करना है सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर double click करना है double click करते ही आप लोगों को user account control का यह notification आ सकता है तो यहाँ से आप लोगों ने yes click करना है इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर Proteus 7 की तरफ से एक welcome note आएगा तो इसको आपको simply यहाँ से next click करना है फिर यहां से आप लोग इसको I agree करेंगे इसके बाद Next आपको प्रेस करना है Next इसके बाद आप लोग यहां पर अपना कुछ भी नाम दे सकते हैं आपको अपना नाम देना है, कंपनी का नाम देना है तो यह कुछ भी आप दे सकते हैं फिर इसके बाद आप लोग यहां से next क्लिक करेंगे, इसके बाद आप लोगों को अपना ये path चेक कर लेना है, ये फिलहल मेरा c drive में program files x86 lab center electronics के अंदर install हो रहा है, तो आप लोग इस path को थोड़ा सा ध्यान दीजेगा, इसके बाद आप लोगों को यहां से again next प्रेस करना है, फिर इसके बाद आप लोग यहां पर चाहें तो shortcut create कर सकते हैं, तो ये आपके उपर है, फिर इसके बाद again आप लोगों को यहां पर next प्रेस करना है, और again next आप प्रेस करेंगे, तो ये आप लोगों को यहां पर installation स्टार्ट हो चुका है, फिलहाल थोड़ा सा ये time लेगा, तो installation हम लोगों का यहां पर successful हो चुका है, तो इसके बाद आप लोगों को यहां पर से finish कर देना है, next मैंने पहले ही आप लोगों को बताया है, कि ये हम लोगों का एक cracked version है, तो इसके बाद आप लोगों को कुछ instructions को follow करना है, तो सबसे पहले आप लोगों को यहां पर Windows C Drive म में जाना है और इसके अंदर आप लोग Program Files X86 नाम का Folder होगा इसमें जाएंगे इस फोल्डर के अंदर आप लोगों को सर्च करना है Lab Center Electronics नाम से एक Folder को तो यहां पर आप लोगों को मिल जाएगा अब इसके अंदर आप जाएंगे इसके अंदर आप लोगों को ProTS 7 Professional नाम से एक folder मिलेगा अगेन आप इसके अंदर जाएंगे इसके अंदर आप लोगों को bin नाम से एक folder मिलेगा इसको आप click करेंगे तो इसके अंदर जाने के बाद आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे हम लोगों का isis नाम से एक file है यह basically आप लोगों की application file होगी तो यहाँ से आप लोगों को इसको right click करना है और इसके बाद इसको send to desktop आप कर देंगे इसके बाद हम लोग इसको यहाँ से close कर सकते हैं तो देख सकते हैं आप लोग desktop में हम लोगों का यह icon आ चुका है तो इसको मैं यहाँ से open कर लेता हूँ तो यह आप लोगों का protea 7 professional है so next लोग इस software को थोड़ा सा explore करते हैं यहाँ पर आप लोगों को leftmost side में बहुत सारे icons दिखेंगे यह basically आपके different modes है अगर आपको components चाहिए तो components mode में आपको जाना होगा इसके बाद अगर आपको instrument use करना चाहते है virtual instrument जैसे आपका CRO है या फिर आपके multimeters है तो उसके लिए आप लोगों को इस mode में जाना पड़ेगा तो फिलहाल suppose मुझे कुछ component चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले components mode में जाना होगा next इसके बाद आप लोगों को P में click करना है P है आप लोगों का यहाँ पर pick from libraries ओके तो P में आप click करेंगे और इसके बाद जो भी device आप यहाँ पर search करना चाहते हैं या फिर जो भी component आप search करना चाहते हैं उसको यहाँ पर type करेंगे तो फिलाल मैं यहाँ पर R.E.S. लिखता हूँ तो जैसे ही आप R.E.S. लिखेंगे तो यहाँ पर आपको resistance दिख जाएगा ठीक है यहाँ पर आपको इसके symbol भी दिखेंगे यह आप देख सकते हैं और इसके बाद अगर आपको capacitor चाहिए तो आप यहाँ पर CAP लिख सकते हैं capacitor लिखते ही आपको यह मिल जाएगा और अगेन आपको अगर diode चाहिए तो यहाँ पर आपको diodes मिल जाएंगे similarly अगर आपको कोई micro controller चाहिए तो यहाँ पर उसका आप नाम लिख सकते हैं तो लिखते हैं हम लोग यहाँ पर pick तो pick लिखेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पर results मिलेंगे और थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ पर नीचे search करना पड़ेगा तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर हम लोगों को pick के बहुत सारे controllers मिल जाएंगे similarly आपको अगर ARM की चाहिए तो ARM आप लिखेंगे तो यहाँ पर आपको ARM-based बहुत सारे controllers मिल जाएंगे similarly 8051 अगर आप लिखते हैं तो 8051 के controllers भी आपको मिल जाएंगे यह आप लोगों के 8051 controllers हैं इसके बाद अगर आप लोगों को यहाँ पर कुछ instruments चाहिए तो उसके लिए आप यहाँ पर instrument mode में जा सकते हैं यहाँ पर oscilloscope है आप लोगों का counter है इसके बाद voltmeter आपको मिल जाएगा emitter मिल जाएगा तो यह सारी चीज़े आप लोगों को यहाँ पर available होती हैं तो इस software में आपको 8051, AVR, PIC और ARM-based बहुत सारे controllers मिल जाएंगे but initially हम लोगों को यहाँ पर audiono की जरूरत है तो audiono आपको inbuilt इसमें नहीं मिलता है तो हम लोगों को externally उसकी library को download करना पड़ेगा और अपने proteus की library में add करना पड़ेगा तो यह चीज़ हम लोग next video में देखेंगे सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर करें so thank you so much for watching जय हिंग जय भारत